चलिए बात करते हैं एक बहुत ही important topic के बारे में Italy will withdraw from China's Belt and Road Initiative जी हाँ बिलकुल चाइना के Belt and Road Initiative से Italy अपना withdrawal लेने वाला है और ये कह सकते हैं भारत के लिए बहुत ही important geopolitical news है Prime Minister Georgia Maloney said that the deal did not benefit Italy जी बिलकुल यहाँ पर Prime Minister Georgia Maloney जी ने कहा है कि ये जो डील थी चाइना के Belt and Road Initiative की वो उनके country को benefit नहीं कर रही है चलिए बात करते हैं इसके बारे में वर्ल्ड की various news media and various newspapers ने इसे cover किया है did not produce the research we hope for Italy exits China's Belt and Road Project चले इतली Prime Minister Georgia Maloney pulled her nation out of China's Belt and Road Initiative so Italy was the only G7 nation to sign up for the Belt and Road Initiative G7 nations के अंदर शामिल होने वाला इतली एक मात्र देश था जिसने Belt and Road Initiative को sign up किया था और हाली के अंदर उन्होंने Xi Jinping के इस project को leave कर दिया और predatory बताया नेचर के अंदर Big blow to the China Italy to Loo the Belt and Road Initiative joining China's BRI was a mistake it has been said by the Italy's Prime Minister Georgia Maloney जी हाली में आप देख सकते हैं Georgia Maloney और Prime Minister Narendra Modi various platform पर बहुत ही अच्छी दोस्ती दिखाते हुए आए है भारत और Italy के relations के regarding quality as you can see यहां पर Narendra Modi जी ने retweet किया था good friends at a COP28 Georgia Maloney जी ने ये hashtag यूज किया था that is melody meeting friends is always a delight इतली officially withdraws from China's Belt and Road Initiative and formally exit करेगा चाइना के Belt and Road initiatives है this comes as a blow to the President Xi Jinping's effort to revive the mega infrastructure project जी बिलकुल शी जिन पिंग जी जिनके होसले और उनके आयाम अलग ही चरम पर रहते हैं China को लेकर और उनके इस उसलो को Italy ने एक blow दिया है exit करके China के Belt and Road initiative से हाली के अंदर हमने देखा था Belt and Road initiative से लेकर एक meeting conduct हुआ था China के अंदर जिसमें over 130 plus countries ने participate किया था और उसकी major highlight ये रही थी कि Russia के President Vladimir Putin उस meeting के अंदर शिरकत करे थे International Criminal Court के arrest warrant के बावजूद चाइना में विजिट करे थे विलादमेर पुतिन सबसे बड़ी highlight रही थी चाइना के Belt and Road initiative की annual meeting की 2019 के अंदर Italy G7 का only nation बना था जिसने चाइना के Belt and Road initiative के लिए sign up किया था चले वाई डिड इटली पुल out of BRI किस वज़े से इटली ने पुल किया है BRI प्रोजेक्स से प्राइम निस्टर जोर्जिया मेलोनी टुक ओफिस दे लास यर पिछले साल प्राइम निस्टर जोर्जिया मेलोनी ने इलेक्ट हुई और ऑफिस समाला है यहां पर जोर्जा मेलोनी जी का कहाना है कि यह जो मोडल है और लिंक है चाइना को वेस्ट से लिंक करने के लिए और इससे इटली को किसी भी तरीके का गेन होता हुआ दिख नहीं रहा है तो यहां पर जोर्जा मेलोनी जी का कहाना है कि हम चाइना के साथ में कोपरेशन बिल करेंगे ट्रेड में एकोनोमी में लेकिन BRI जो है हमारी कंट्री को किसी भी तरीके से बेनिफिट नहीं कर रहा है इसलिए वी आर पॉलिंग आउट अफिट 2019 के एकोर्ट के बार में बात किया जाए जो 2024 के अंदर एक्सपार हो रहा था और वुड है बिन ऑट्यमेटिकली रिन्यूट अनलेस रोम गेव एट लिस्ट थी मांस तो यहां पर अटोमेटिकली रिन्यूट हो जाती मेंबर्शिप अगर रोम उसको अप्रूवल देता बट रोम नहीं आपर नहीं दिया इटली की कैपिटल है रोम और वेयरए के अराउंड क्या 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 चाइन करती है चले विद्ब ब्राइच मेंजर्ट क्षान ऑफ डेवल्लक्मेंट प्रोजेक्ट विद्र बंक में एकड़ मिला के चल रहा है इन कॉंपिडिशन चीज इनिशेटिव हैस बिल्ट पावर प्लांट्स रोड्स बनाए है उन्हों रेल रोड्स पोर्स बनाए है कंट्रीज के अंदर आप सबी ने देखा श्रिलंका के इंदर डेवलेप्मेंट के अगया है बांगलादेश के अंदर म्यानमार के अंदर ठीक प्रोजेक्स है उसकी वज़े से जो छोटी-छोटी कंट्री से इन लोग को पे नहीं कर पाती है और अपनी कोई ना कोई प्रोपर्टी उनको लीज पर देनी पड़ती है जैसा हमने पाकिस्तान के साथ में देखा श्रिलंका के साथ में देखा मौरीश माल्दीव्स आर दे next country in the line of debt trap of China in some cases leading to the China taking control of this assets all right China की government says initiative ने more than 3,000 projects galvanize किये nearly 1 trillion का investment किया है world के अंदर आप देख सकते है 1 trillion का investment किया है 3,000 projects के अंतरकर belt and road initiative it has also attracted criticism from US, India and others that China is engaging in the debt trap very important time trap trap आपने काई बार सुना होगा आपके geopolitical strategies के अंदर कि debt trap चाइना की एक diplomacy है एक strategy है world के अंदर various countries के अंदर investment करना और उन countries के उपर इतना heavy loan impose कर देना जिसको वो repay न कर पा है और repay करने के लिए यहां पर कुछ न कुछ चीज उन्हें lease पर देनी पड़ती है और वो चीज या फिर वो land strategic importance बन जाता है चाइना का जैसा हमने देखा श्री लंका ने हम बंतोता पूर्ट पाप का ग्वादर पूर्ट मेंकिंग लोंस बीजिंग न्यू गर्रमेंट वूद लाइली डिफॉल्ट अन इनलेबलिंग चाइना इंट्रेस्ट तो टे कंट्रोल अब अशेट जो हमने बात किया भी अगर हम बात करें श्री लंकान गवर्मेंट एंडेड अप लिजिंग तो चाइनीज कंपनी फॉर 99 यह जिब लकुल चाइनीज की कंपनी को 99 यह के लिए हम बंतोता पूर्ट यहां पर देना पड़ा इसके बारे में अगर हम बात करें वीरियस कंट्रीज की जद में और आने वाले समय में और भी कंट्रीज इसके जद में आने वाली है यह सब हम देखते जाएंगे चले बात करते हैं यह आपर वैनातू बीजिंग हैस प्रोवाइड यूस डोलर 54 मिलियन लोन तो बिल 360 मीटर लोगेनवाइल एन 47 मिलियन तो बोथ प्रोजेक्ट्स के डवल एस मिलिटरी बेस ठीक है वनातू के अंदर मियानमार के अंदर प्रोजेक्ट्स ठीक है साथ ही में सिलंका का हमन तोता पोर्ट ग्वादर पोर्ट उफ पाकिस्तान जिबूती के अंदर ऐस्मिलिटरी बेस का मार्व 1 ऐस्व तो ये सबी countries अभी debt trap की strategies में involved है debt exposure to the China पाकिस्तान का आप debt trap देख सकते हैं सबसे highest and number one पे है debt exposure to the China के अंदर उसके बाद में इंडोनेशिया, विएतनाम, लेोस, शिलंका, बांगलादेश, मलेशिया, म्यानमार, कमबोडिया, पपुआ, न्यूगिनी ये सबी countries debt trap के अंदर आचुकी है, public debt और hidden debt के अंदर बात क्या जाए आप देख सकते हैं, mostly यहाँ पर South Asian countries है, जो इंडिया की neighboring countries बनती है बेव बंगाल के अंदर, state of मलक्का के अंदर important resources है जैसे आपके Malaysia, Singapore, इंडोनेशिया के बारे में बात करे हैं South China Sea countries, Vietnam, Leos, Cambodia, Papua New Guinea चाइना's proposed belt and road initiative चाइना का proposed belt and road initiative के अंदर, दो roots आते हैं Silk Road Initiative, Maritime Silk Road Initiative जिसके अंदर अगम Silk Road की बारे में बात करें तो Europe को Central Asia से connect करते हुए, चाइना से होते हुए South China Sea, South Pacific Asian पे connect करने की बात की गई है और यही हम Maritime Silk Road की बात करें तो Central Asia, South China Sea से होते हुए South Asia, Indian Ocean, State of Malacca, Arabian Sea से होते हुए Gulf of Oman, Jibouti Island से connect होके Central Asian countries and European Union countries को connect करने की बात की गई है Belt and road initiative के तहत What is the I-M-E-E-C India Middle East Europe Economic Corridor Jibilkul, भारत की तरफ का यह initiative हुए India Middle East Europe Economic Corridor The MOU for which was signed during the New Delhi G20 Summit Jibilkul, New Delhi G20 Summit के दोरान India Middle East Europe Economic Corridor signed किया गया और widely perceived किया जा रहा है as an initiative Launched to counter Belt and Road Initiative Belt and Road Initiative को counter करने के लिए इस I-M-E-E-C को launch किया गया है The governments of India, Saudi Arabia, United Arab Emirates, France, Germany, Italy, the European Union and the United States signed the IMO कि इन countries ने यहाँ पर Memorandum of Union Association यहाँ पर Understanding sign किया है with these countries and Indian government The I-M-E-C seeks to bolster the communication as well as transport links between Asia and the West Asia and West के लिए communication build करने की बात की गया है This would see the establishment of rail and shipping networks and more Announcement of I-M-E-C corridor came at the time when critics have been pointing at a opaque pricing of infrastructure projects undertaken by the Chinese company यहाँ पर आप देख सकते हैं चाइना के प्रोजेक्ट के उपर जो infrastructure प्रोजेक्स इंपोस किये जा रहे थे उसको counter करने के लिए I-M-E-C को continue किया गया है इंडिया, Middle East, Europe, Corridor के बारे में अगर हम बात करें इंडिया को connect करने की बात की गई है United Arab Emirates, Saudi Arabia, Israel, Greece, UAE and all other countries एक और इनिशेटिव यहाँ पर है International North South Transport Corridor International North South Transport Corridor साथी में Necklace of Diamond यह सबी strategies to counter the Pat and Road initiative आने वाले समय में इसके regarding क्या development हो सकती है इसको जानने के लिए, इसको समझने के लिए आप जुड़े रहे है Unacademy Defense Guru कुल पर I'm sure आप सभी को इस topic की समझ मिल पाई होगी